देवी सुरेश्वरी भगवति गंगे त्रिभुवन तारिन तरलत रंगे शंकर मौली विहारिन विमले मममति रास्ताम तव बद कमले प्रेम से बोले गौरी पुत्र जनेश भगवान के जै गंगा मैया के जै ओम नमस्षिवाय हरे कृष्णा हे प्रिय भगतों आज मैं आपको सुना रही हूँ गंगा द शहरे के दिन सुनी जाने वाले गंगा अब्तरन की बड़ी ही दुर्लब पावन पुरानिक प्रत कता जिसे आप सभी भगत गन बड़ी ही श्रधा तथ प्रसंचित्मन से पूरा वश्य सुनीगा मैं शेव शिवा और गंगा मया से प्रातना करती हूँ कि जो भी मनुश्य इस कथा को सुन रहे हैं उनके घर में सुक समरिधी सुक शान्ती हमेशा बनाए रखना और उनके सभी पापों को नश्ट कर देना जै मा गंगा हे प्रिय भक्तों सकंद पुरान के नुसार इस दिन माता गंगा भगवान विष्णों के चर्णों के अंगूठे से निकल कर भ्रमा जी के कमंडल से होते हुए राजा भगिरत के तपस्या के परिणाम स्वरूद शीव जी की जटाओं से होकर पृत्वी लोग में अब्दरित हुई थी यह तिथी जेश्ट मास की दश्मी है इसलिए यह दिन मोक्ष दाइनी माना जाता है इस दिन गंगा में सनान करने से मनुष्य को रोग दोश और विपत्यों से मुक्ति मिल जाती है लेकिन गंगा दशहरे की दिन पवित्र गंगा नदी में सनान करने से उन दस मुख्य पापों से मुक्ति मिल जाती है जो पुन्य प्राप्ति में अर्चन पैदा करते हैं हे प्रियवक्तों, यह दस्पाप क्या है? देखे, किसी के घर का बिना पुछे कोई समान उठा कर हमने भोग कर लिया हो किसी भ्राम्मन, किसी गुरुजन को मुख से अपशब्द कह दिया हो किसी नारी के प्रती, किसी कन्मिया के प्रती अगर गलत सोच लिया हो या गलत करम हमने कर दिया हो रज स्वला इस्त्री के हाथ का बना हुआ भोजन अगर हमने ग्रहन कर लिया हो तो गंगाद शेहरे का ही दिन ऐसा रहता है जिस दिन उस पाप से भी मुक्ति मिल जाती है किसी के यहां सुतक पातक हुआ हो तो अगर वहां का पानी या भोजन ग्रहन कर लिया हो किसी मंदिर या किसी पवित्र जगह पर अगर हमने अपना कबजा कर लिया हो जाडू लगाते समय जो छोटे छोटे जील जो हमसे मर जाते हैं जिस समय हम भोजन ग्रहन कर रहे हो और हमारे दरवाजे पर कोई व्यक्ति आकर बैठ चाए और हमने उसको भोजन के लिए नहीं पूछा या उसका मुझ जूठा ना करवाए तो उसे कुछ खाने को नहीं दिया हो तो उस दोश को गंगा दशेहरे का दिन ही समाप्त कर सकता है नवा दोश जब बेटी के शादी की उसकी शादी में बेटी के लिए बहुत सारी साड़ी आ गए बहुत कन्यादान का समान आ गया तो अगर बेटी के कन्यादान का समान अपने घर में रखने से उसका भोग करने से जो पाप लगता है तो यह पाप गंगा दशेहरे का दिन धो देता है और दसमा पाप है यदि किसी तेर्थ स्थान में जाकर हमने कोई गलत काम किया होता है तो गंगा दशेहरे का दिन उस पाप को भी धो देता है गंगा दशेहरे का मतलब होता है कि दस पापों से मुक्ति यह गंगा दशेहरे का दिन दस पापों को धोने का एक दिन ऐसा है जिस दिन गंगा सनान से इन दसो पापों की मुक्ति मिल जाती है जै मां गंगे हे प्रियभक्तों तो आईए अब गंगाद शहरे की बड़ी ही पावन कथा का रस्पान करते हैं सूरे वैश में बाहु नाम के एक राजा हुए वे बड़ी ही धरम परायन राजा थे वे अपनी प्रजा का पालन पुत्रों के समान क्या करते थे पापियों और द्रोहियों को उचित दन देते थे जिससे समस्त प्रजा निर्भय होकर धरम पूर्वक रहते थे उनके राज्य में अन्वस्त्र की कोई भी कमी नहीं थी जिससे समस्त प्रजा जन वहां सुख पूर्वक निवास करते थे एक समय राजा बाहू के मन में एहंकार उत्पन हो गया वे सोचने लगे कि पूरी प्रिथ्वी पर मेरे जैसा कोई राजा नहीं मेरे राज्ये में हर और सुख शान्ती है मैंने अपने सभी शत्रों को जीत लिया है मुझे समस्त वेद और शास्त्र का ज्यान है इस संसार में मुझसे बढ़कर दूसरा कौन है हे प्रिय भक्तों देखिए अब जब मनुश्य स्वयम को सबसे अच्छा मानने लगता है तो उसे दूसरों में दोश दिखाई देने लगता है जो दूसरों में दोश देखते हैं उनकी वानी भी दोसरों के प्रती कठोर हो जाती है जिसका मन सदा दोसरों में दोश देखने पर लगा रहता है और जो सदा कठोर भाशन किया करते हैं उनके प्रिय जन, पुत्र, तथा भाई, बंधु भी शत्रू बन जाते हैं इसलिए जो मनुश्य मित्र, संतान, ग्रिह, धन, धन्य आदी सब की हाने देखना चाहता है उसे ही यह सब काम करने चाहिए इस परकार एहंकार के बढ़ जाने के गारण राजा बाहु अत्यंत उदंड हो गए और परिणाम स्वरूप उनके बहुत सारे शत्रू बन गए है है ताल जंग, शूर और शेश बिंदु नामक राजा से उनकी प्रले शत्रूता हो गई और उनके साथ राजा बाहु का घोर युद छिड़ गया युद में राजा बाहु परास्थ हो गए और दुखी होकर अपनी दोनों पत्नियों के साथ वन में चले गए और वहीं समय व्यतीत करने लगी दुख और संताब से राजा बाहु का श्रीर जरजर हो गया और कुछ समय के बाद वन में ही उन्होंने प्राण त्याग दिए उस समय उनकी छोटी पत्नी गर्भवती थी पती के गुजर जाने से उन्हें बहुत दुख हुआ उन्होंने पती के साथ ही चिता में चलने का निश्चे कर लिया उस स्थान से कुछ ही दूरी पर और्व मुनी का आश्रम था और वो मुनी परमतेजस्वी पुरुष थे उन्हें तीनों कालों का ज्यान था जब उन्होंने राज़ा पाहु की उस पती ब्रता छोटी रानी को सती होते देखा तो उनको मना करते हुए कहा हे देवी, तुम्हारे गर्भ में शत्रों का नाश करने वाला चक्रवर्ती बालत है इसलिए तुम चिता पर चड़ने का साहस मत करो वैसे भी शास्त्रों में गर्भवती इस्त्री के सती होने का निशेद है यदि तुम स्वैम अपनी इच्छा से सती होना चाहती हो पर तुम्हें अपने गर्भ में पल रहे शीशों की हत्या करने का अधिकार नहीं है इसलिए तुम्हें यह पाप नहीं करना चाहिए हे प्रियभक्तों मुनी के इस परकार कहने पर हिरानी उनकी बात मान गई और फिर दोनों रानियोंने मिलकर पती का विधी पूरवक अंतिम संसकार किया और रिशी के कहने पर उनहीं के आश्रम में रहने चली गई और वो मुनी के आश्रम में रहकर दोनों रानिया महरिशी की सेवा सतकार में समय व्यतीत करने लगी पर छोटी रानी अपनी कुल के संसकारों के कारण धरम करम में विशेश रूची लेती और और वमुनी के सुन्दर प्रवचनों को अपने हिर्दे में धारन करके हमेशा परमेश्वर के ध्यान भजन में सनलगन रहती थी जिससे बड़ी रानी के मन में उनके प्रती इर्श्य होने लगी और एक दिन बड़ी रानी ने छोटी रानी को भोजन में जहर मिला कर दे दिया हे प्रियभक्तों पर इश्वर की क्रिपास से छोटी रानी बर उस जहर का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा और ना ही गर्भ में पल रहे शिशु पर समय आने पर छोटी रानी ने एक पुत्र को जनम दिया और वमुनी ने विश के साथ उत्पन हुए उस बालक का नाम सगर रखा माता ने बालक सगर का बड़े प्रेम पूर्वग पालन पोशन किया जब बालक सगर कुछ बड़ा हुआ तो और वमुनी ने उसका यग्यपवे संस्कार किया और उसे शास्त्रों का अध्यन करवाया साथ ही अस्त्र शास्त्रों की शिक्षा भी दे और वमुने से शिक्षा पाकर बालक सगर बलवान, बुद्धिमान और धर्मात्मा हो गए एक दिन सगर ने अपनी माता से पिता के बारे में जानना चाहा तब माता ने उन्हें सारा वितान कह सुनाया कि किस प्रकार सगर के पिता शत्रों से हार कर वन में आए और यहां और वमुने के आश्रम में सगर का जरम हुआ सारी कथा जानकर सगर को भीषन क्रोध उपजा और उन्होंने माता के सामने प्रतिग्य कर ली कि वह अपने पिता के शत्रों का नाश कर देगा और अपना खोया हुआ राज्य वापस लेगा तब माता से आज्या लेकर सगर और वमनी के पास पहुँचे और उनका आशिरवाद लेकर वहां से प्रस्थान किया और अपने कुल गुरु महरिशी वशिष्ट के पास पहुँचे कुल गुरु वशिष्ट से मिलकर उन्हें प्रणाम करके सगर ने उन्हें सब समचार सुनाया महरिशी वशिष्ट सगर को देखकर अत्यंत प्रसन हुए और उन्हें विभिन प्रकार के दिव्य अस्त्र शस्त्र प्रदान कि इस प्रकार सभी दिव्य अस्त्र शस्त्रों से सुसचित होकर सगर कुल गुरु वशिष्ट से आग्या लेकर अपने पिता के शत्रों से युद्ध करने पहुंचे सूर्य वीर सगर ने बहुत ही कम समय में अपने सभी शत्रों को प्राजित कर दिया हे प्रिय भक्तों तब बहुत से राजा अपने प्राण बचाने वशिष्ट मुनी के शरण में पहुंचे गुरु वशिष्ट की बात मानकर सगर ने उन राजाओं को प्राण दान दे दिया यह देखकर वशिष्ट मुनी सगर पर बहुत ही प्रसंद हुए और अन्य तपस्वी मुनियों को साथ लेकर सगर का राजी अभिशेक किया ततपस्चार राजा सगर और वह मुनी के आश्रम पर गए और उनकी आग्या लेकर अपनी दोनों माताओं को अपने साथ राज महल ले आए और सुख पूरवक रहने लगी अयोध्या के राजा सगर की दो पत्निया हो गई उन्होंने दो विवाह की पहली का नाम केशनी था और दूसरी का नाम सुमती भिगू रिशी के वर्दान से केशनी का एक पूत्र हुआ जिसका नाम असमन जस्था जबकि सुमती के गर्ब से साथ हजार बलशाली पुत्रों का जनम हुआ एक बार गोकर्ण तेट में राजा सगर ने अश्व मेघ यग्य का आयोचन किया राजा इंद्र ने सूचा यदि राजा सगर ने अश्व मेघ यग्य कर लिया तो शायद वे इंद्रसन पर भी कपजा कर सकते हैं इसलिए इंद्र देव ने राजा के अश्व को चुरा लिया और अश्व की खोच में राजा सगर ने अपने साथ हजार पुत्रों को भेजा इन पुत्रों ने साथ योजन भूमी खोड़ डाली जिससे सागर या समुद्र की उत्पत्ती हुई पृत्वी को खोदने के क्रम में सगर के साथ हजार पुत्रों ने अश्व में एक यग्य के घोड़े को पाताल में देखा वह घोड़ा भगवान विश्णू के अवतार कपिल मुनी के आश्रम में घास चल रहा था इंद्र ने उस घोड़े को चुरा कर वहीं पर छुपा रखा था सगर के पुत्रों ने कपिल मुनी के साथ अभ़द्र विवार किया अब ध्यानस्त मुनी ने अपनी आंखे खोली और सगर के पुत्रों को अपने हुंकार से भस्म कर दिया अब इधर समयवेतीत होने लगा जब राजा सगर के साथ हजार पुत्र वापस नहीं आए तो राजा सगर ने अपने साथ हजार पुत्रों की खोज में अपने पौत्र अंसुमन को भेजा अंसुमन ने जब अपने चाचाओं की राख देखी तो वे द्रबित हो गए भ्रम्मा ने अंसुमन से कहा कि देवी गंगा को आकाश से प्रिथ्वी पर उतारने का यतन करो वही सगर के साथ हजार पुत्रों को मुक्ति प्रदान करेंगी राजा अंसुमन गंगा को आकाश से प्रिथ्वी पर लाने के लिए तपस्या नहीं कर सकी उनके पुत्र राजा दिलीप ने भी प्रयास किया लेकिन वह भी असफल रहे राजा दिलीब के पुत्र राजा भगिरत ने गंगा को पृत्वी पर उतारने के लिए कठोर तपस्या की राजा भगिरत की तपस्या से प्रसन होकर भ्रह्माने गंगा को पृत्वी पर उतारने की अनुमती दे दी लेकिन गंगा ने कहा आकाश से प्रिथ्वी पर उतरने के क्रम में उनके प्रवाह को संभाल पाना असंभव होगा यह कार्य भगवान शिव के बिना संभव नहीं है राजा भगिरती ने भगवान शिव को भी अपनी कठोर तपस्या से प्रसंद किया भगवान शेव ने गंगा को अपने जटाओं में उतारने का निर्ने कर लिया जब गंगा आकाश से शेव के जटाओं में उतरने लगी तो उनके दर्प, अर्थात, घमंद, एहंकार को देखकर शेव ने उन्हें अपने जटाओं में कैद कर लिया राजा भगिरत के द्वारा भगवान शेव की एक बार फिर पूजा करने के बार भगवान शेव ने गंगा को बिंदू सरवर के पास अपने जटाओं से निकाल दिया बिंदू सरवर से गंगा की साथ धाराएं निकली गंगा की जो तीन धाराएं पूर्व की ओर निकले उनका नाम जानभी, पावनी और नलीनी पड़ा नलीनी नदी को ही आजम भ्रम पुत्र नदी के रूप में जानते हैं पश्चिम दिशा की ओर गंगा की तीन अन्य धाराएं निकले जिनका नाम चक्षुस, सीता और सिंधु पड़ा दक्षिन दिशा की ओर स्वयम गंगा राजा भगिरती की पीछे पीछे चले रास्ते में गंगा की प्रवाह को देखकर तपस्वी महामुनी जन्हु क्रोधित हो गए क्योंकि वे तपस्या कर रहे थे गंगा की प्रभाव से उनकी तपस्या में विघन आ रहा था तो उन्होंने गंगा को पी लिया राजा भगिरती के अनरोध करने पर महामुनी जन्हों का प्रोध शान्थ हुआ और उन्होंने गंगा को अपने कानों के छिद्र के रास्ते प्रवाहित कर गया इसी वजह से गंगा का नाम जानवी भी पड़ा राजा भगिरती के पीछे पीछे गंगा स्मुद्र तक आई और इसके बाद पाताल में प्रवेश कर गई पाताल में राजा सगर के साथ हजार पुत्रों की राख को गंगा ने स्पर्ष किया और उन सभी पुत्रों को स्वर्ग लोग की प्राप्ती हो गई इसलिए राजा भगिरत के नाम पर गंगा का एक अन्य नाम भगिरत ही भी पड़ा गंगा के प्रिछवी पर अवदरण के बाद भ्रह्मा जी ने वर्दान दिया कि जो भी गंगा के जल से स्नान करेगा उसे जनम मरन के चक्र से मुक्ति मिल जाएगी जो भी इस गंगा अवदरण के दिन गंगा दशहरे के दिन गंगा में डुब की लगाएगा उसके दस पाप स्वतहर नश्ट हो जाएगे और उसके घर में सुक समरिथी का आवास सदैव रहेगा भोले नात उससे सदैव प्रसन रहेगे तो एक बार प्रेम से बोलिए गंगा मात की जै हर हर गंगे हे गंगमिया जैसे आपने भागिरत के कारे को सिद्ध किया उनके पूरवजों को मुक्ती दिलाई वैसे ही इस कथा कहानी को सुनने वाले और कहने वाले हुंकारा भनने वाले सभी भक्तों पर अपनी क्रिपा दृष्टी बनाए रखना सभी के कारे सिद्ध करना सभी के पापों को नश्ट करना ओम नमस्षिवाय हरे क्रिष्णा हे प्रिय भक्त करनों गंगाद शहरा व्रत कथा को भगवान विष्णों माता लक्ष्मी को सुनाते हुए बोले हे प्रिय सौराश्ट्र नामक स्थान पर एक गाउं में एक व्यक्ति रहता था जाती से तो वह ब्रह्मन था प्रंतु अपना ग्यान कभी भी किसी को नहीं बाढ़ता था वह प्रती दिन घर घर जाकर मांग कर लाता और अपना पेट भरता और जो शेश बचता उसे वह इकठ़ा करकरके रखनेता किंदु कभी भी दान पुन्ने नहीं करता गंगा दशेहरे के दिन गंगा मिसनान नहीं करता कभी पूजा पाठ उपवास नहीं करता कुद्टे और गाय को भी वहरोटी नहीं देता समय भीत ता क्या परंतु संचे करने की उसकी आदत में कोई बदलाव नहीं आया एक दिन उसकी मृत्यू हो गई इसलिए यम्राज के दूत यम्राज जी से बोले हे प्रवो यह जाती से भ्रामन है इसलिए आप इसे इच्छित योनी दीजिए वह बोले इसने अपने जीवन में ना तो कभी अपना ग्यान बांटा और ना ही कभी गंगा दिशेहरे की दिन दान पुन्ने किया ना ही गंगा में सनान किया केवल संचे करने का ध्यान रखता है वरतु पुवास नहीं किये इसे कुट्टे की योनी दे दो हे प्रियभक्त गनो वह कुट्टा बनकर मृत्यू लोक में आ गया भूख से तडपता हुआ वह घर घर जाता और भौंकता फरंतु कोई उसे रोटी नहीं देता भूख के कारण बिलगता हुआ वह मर गया तब ये मराज की दूद बोले कि इसे तो किसी ने रोटी नहीं दी बेचारा भूका ही मर गया तब ये मराज की बोले इसने पिछले जनम में कभी भी भूके को रोटी नहीं दी इसलिए इस जनम में इसे रोटी नहीं मिली इसके बाद उसे उड़ने वाले काले छोटे जीव की योनी दी गई जो गोबर में रहकर उसकी गेंद बनाकर गूमता है एक दिन एक भंवरा उड़ता हुआ उसके पास आया और उससे उसकी दोस्ती हो गई और उससे पूछा कि तुम गोबर के गोले बनाकर क्या कर रहे हो फिर वह बोला कि यही मेरा घर है मैं इसमें ही रहता हूँ फिर भंवरे ने कहा कि मैंने तो तुम्हारा घर देख लिया अब तुम मेरे घर चलो वह बोला मैं कैसे जा पाऊंगा तुम तो उपर उड़ कर चले जाओगे मैं इतना उड़ नहीं सकता भंवरे अपने पंजों में पकड़ कर उसे ले गया एक सुन्दर बाग मैं फूल पर बिठा कर बोला देखो यह मेरा घर है उसने कहा कि तुम्हारा घर तो बड़ा ही सुन्दर है आज मैं यहीं रहूँगा फिर भंवरे बोला कि ठीक है रात होने से पहले फूल से निकल कर पत्तों पर आ जानन इस तरह ठीक है कहकर वह कीड़ा वहीं बैठा रहा फूलों की खुशबू लेते हुए उसे नेंद आ गई रात होते ही वह फूल बंद हो गया सुभा पंडित बाग में आया वहां से फूल तोड़े और मंदिर में ले जाकर शंकर पारवती गनेश आदी देवताओं पर चढ़ा दिये फूल में बंद वह कीड़ा देवताओं के चर्णों में रहा दूसरे दिन पंडित आया पहले दिन के फूल उठा लिये और ताजे फूल चढ़ा दिये पूराने फूलों को गंगा नदी में बहा कर घर आ गया इस तरह वह कीड़ा फूल में ही मर गया अब धरम राजजी ने इस बार उसे बंदर की योनी दी बंदर पेड़ों पर उचलता कूदता जो मिलता खाकर पेड़ भर लेता इसी प्रकार गंगा दशहरे के दिन राजा की रानी अपनी सखी सहेलियों के साथ बगीचे में भोजन आदी लेकर आई उस दोरान उसका गंगा दशहरे का व्रत था इसी लिए सुर्यास्त होने के बार भोजन करने के लिए पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करना शुरू कर दिया उसने एक रोटी गाय के लिए एक रोटी कुटे के लिए निकाली और भोजन करने लगी तो बंदर इधर उधर से छप्टा मानने लगा रानी बोली यह कैसा बंदर है जो व्रत भी नहीं खोलने दे रहा फिर उन में से एक सकी बोली हे महरानी रोटी देनी तो जानवर को भी है फिर इसे ही क्यों न दे दे दो दो रोटी सब ने उस बंदर को ही दे दी और शिव मंदिर में प्रणाम कर अपने अपने घर चली गए अब दूसरे दिन सुभा के समय जब रानी बगेचे में फूल तोड़ने के लिए आई तो देखा कि वह बंदर मरा पड़ा है वे सभी अफसोस करने लगे कि हमारी दे हुई रोटी खाकर बंदर मर क्या है हम पाप के भागी हो गए हे प्रिय भक्त गणो इस प्रकार मरने के पाद जब बंदर यम्राज के द्वार पर पहुँचा तो यम्राज बोले अब इसे कौन सा चनम मिलेगा यह फूल में बंद रहकर भगवान के चर्णों में एक दिन और एक रात रहा इसके पश्चार इसने गंगा दशहरे के दिन गंगा नदी मे सनान किया तथरानी और उसकी सख्यों के हाथ से इसने रोटी खाई उनके द्वारा किये गए गंगा दशहरे के वृत का फल इसे भी मिला है जिसके कारण इसका उध्धार हो गया इस परकार कहते हूए यम्राज ने अपने दूतों से कहा कि जो भी भक्तगर गंगा दशहरे के दिन गंगा मैं भक्ती पूर्वक्सनान करके माता गंगा को प्रणाम कर शिव और विष्णों की पूजा करता है उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है तथा उसके सारे पाप संताप नश्ट हो जाते है तो एक पर प्रेम से बोलिए गंगा मैया की जै ओम नमस्षिवाए हरे क्रिष्णा हे प्रिय भक्तों इस कथा को पूर्ण करने के लिए आईए आप सुनते हैं भोले नात की सुभग के देने वाली बड़ी ही सुन्दर कथा एक बहुत ही मनुरम गाउं था उस गाउं के बा एक दिन एक गरीब मा अपने नन्हे से बालक को मंदिर के द्वार पर छोड़ कर चली गई बहुत खोजने पर भी पूजारी जी को बालक के परिवार का कुछ पता नहीं चला जब गाउं का कोई भी व्यक्ति उस बालक का पालन पोशन करने को तयार नहीं हुआ तो पूजा पूजारी जी ने भगवान शिव की इच्छा समझ कर उसे अपने पास रख लिया और उसका नाम गोपाल रखा गाउं के शृद्धालू भक्तों से जो कुछ प्राप्थ होता उसी से भगवान शिव का पूजारी जी का और बालक गोपाल का किसी तरह गुजारा चलता था धीरे धीरे गोपाल बड़ा होने लगा और वह पुजारी जी के कामों में हाथ बंटाने लगा व्रिद्ध पुजारी जी के ठके हारे हाथों कुछ अराम मिलने लगा इसे लिए उन्होंने गोपाल को मंदिर की सफाई भगवान शिव की पूजा उनको भोग लगाने और उ एक दिन भगवान शिव के मंगलकारी नाम का ओम नमश शिवाइ ओम नमश शिवाइ शिव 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 का जाप करते हुए उनके प्रांठ छूट रहे अब बालक गोपाल का इस अंसार में भगवान शिव के सिवाइ और कोई सहरा नहीं ठान उसंने पुजारी जी कि यह तीन बाती कभी नहीं भूली भगवान भोले नाथ शिप शंकर को ताजी करम रसोई का भोग लगाना भगवान को भोग लगाए बिना स्वयम कुछ नहीं खाना भगवान शिप पर विश्वास रखते कभी भी किसी भी चीज का संग्रह ना करना बासी भोजन तक का भी नहीं यदि कोई भखत पहले से भोजन या मिठाई मंदिर में दे जाता तो बालख गुपार उसे गरीबों में बांढ देता वहता जी रसोई बनाकर ही भगवान को भोग लगाता उसके बाद भी स्वैम प्रसाद ग्रहन करता और यदी बचता तो उसे वह बांठ देता यदी रसोई बनाने को और समक्री नहीं होती तो गोपाल भोले बाबा को गंगा जल पिलाकर ही रह जाता एक बार बरसाद का मौसम आया तीन चार दिन तक मुसलाधार वर्शा होती रही और मंदिर म एक भी भक्त नहीं आया गोपाल अपने भोले बाबा को गंगा जल का ही भोग लगाता रहा और विचारा खुद भी उसी गंगा जल को पी कर रह जाता हे प्रिय भक्तों अब देखिए भगवान भोले नार बालक की भक्ती और सेहन शीर्टा की परिक्षा भी ले रहे थे कि इंतु आखिर मैं अपने भक्त बालक को भूख से दड़पता देखकर भगवान से रहा नहीं गया और वहां माता पार्वती तो ममता मैं है ही विसेठ के नौकर का रूप धारन करके हाथ में भोजन समगरी की बहुत सारी पोट्री लेकर वर्षा मैं भीगते हुए मंदिर क द्वार पर आप उंचे उन्होंने आवाज लगा कर गोपाल को बुलाया और उसके हाथ में पोट्री देते हुए बोले कि सेठ जी ने यह कच्चा राशन भेजा है इससे रसोई बनाओ और भोग लगाओ और स्वेम भी प्रसाद पाओ मैं कल फेरा हूंगा गोपाल ने भोजन करा हैं पूरे बरसाद के मौसम में भोले बाबा नौकर के भेज में गोपाल के घर आते हैं और सिदह दे चाते आदे और स्वेम भी गरम गरम रसोई का भोग पाते एक दिन गोपाल मिन सोचा कि सेठ जी को सिदह भेजते हुए चार महीने हो गए हैं, किन्तु वे स्वयम कभी मंदिर में नहीं आएं, कभी भोले बाबा का प्रसाद भी गरहन नहीं किया, अगले दिन जब भोले बाबा नौकर के भेश में पोट्ली लेकर आएं, तो वे भोला भक्त गोपाल बोला, कि अरे भाई, तुम्हारे इतने धर्मात्मा सेठ जी, कभी भी स्वयम मंदिर में प्रसाद लेने नहीं आते, इस कारण मेरा हिर्दे अत्यन्थी दुखी हो रहा है, अपने सेठ जी से कहना, कि कल वे मंदिर में प्रसाद ग्रहन करने के लिए अवश्य पधारे, यह सुनकर, बने भगवान शिव चौंक कर घबरा गए, और बोले, अरे पुजारी जी, सेठ जी मेरे द्वारा, आपको सिधा भेजते हैं ना, आपको राशन तो भेजते हैं, आप इससे पकवान बनाईए, भोले बाबा को भोग लगाईए, और स्वयम भी परसाद खाईए, फिर सेठ जी को बीच में बुलाने की क्या जरूरत पड़ गई, जैसा चल रहा है, वैसा चलने दीजी ना, गुपाल बोला, ऐसे कैसे चलने दो, आपके धर्मात्मा सेठ जी, इतने दिनों से भगवान भोले नाथ को परसाद बनाने के लिए, इतना सारा राशन भेजते हैं, क्या मै मैं उन्हें भगवान का परसाद देने का अपना करतवे भी पूरा ना करूँ, मैं किसी का उधार खाने वाला नहीं हूँ, अपने सेठ जी से कह देना, यदि कल भोले बाबा का परसाद ग्रहन करने वे नहीं पधारे, तो मैं उनका सीधा लेना बंद कर दूँगा, मैं उन कर मन ही मन हंस भी रहे थे, अरे वा, आज तो लेने वाला ही देने वाले पर धोंस दिका रहा है, लेकिन सरल हिर्दय भक्त के मनोभाव पर रीज कर वे बोले कि ठीक है, पंडी जी कल सेठ जी मंदिर में प्रसाद ग्रहन करने अवश्य आएंगे, हे प्रिय भक्तों, अब द के भेश में दूद और बहुत सारी समगरे लेकर मंदिर पहुच गए, गोपाल चौकते हुए बोला, भाई आज इतना सारा सिधा किस लिए, नौकर बने भोले बाबा बोले, कि पुजारी जी भूल गए क्या, आज आपने सेठ जी को प्रसाद के लिए बुलाए है, आप बड़े ही मन से स्वादिष्ट रसोई बनाईए और भोले बाबा को भोग लगाईए, और हाँ, यह तो बता दो कि सेठ जी किस समय बता रहे हैं, अब तो गोपाल ने प्रसन होकर उन्हें सेठ जी के आने का समय बता दिया, हे प्रिय भक्तों, देखे, अब भोले भक् भोले नाद के लाश पर सेठ जी का रूप धारन करने लगे, उधर अपने स्वामी को अपने प्यारे भक्त के यहां खाने पर जाने का समझा सुनकर, मम्ता मई, अन्नपूर्णा मा पारवती भी भला कैसे पीछे रह सकती थी, वे भी पती की आग्या लेकर सिठानी जी का र शरीर पर लगी भस्म, कमर पर पहना हुआ बागम भर, बाहों और कानों में पहने सर्पों के हार बे उतार दिये, उन्होंने एक मकमल सुन्दर कुर्टा धारन किया, अपने जटाएं सीधी कर गंगा और चंद्रमा को उसमें छुपा लिया, उपर से एक सुन्दर सी रंग पिरंगे पगड़ी पहन ली, सदैव नंगे पैर विच्रन करने वाले हमारे शिव जी आज अपने पैरों में रेश्मी जूतियां धारन कर ली थी, हाथ का त्रिशूल और डमरू बोले बाबा ने नंदी के हाथ में थमा दिया, और अपने हाथ में एक सुन्दर छड़ी ल पार्वती जी घंटों से अपना श्रिंगार करने में जूटी हुई थी, उन्होंने सुन्दर बनार सी साड़ी पहन ली, जिसका रंग सेड़ जी के कुर्ते से बहुत ही मैच कर रहा था, उन्होंने सोने चांदी हीरे के जगमगाते हुए आपूशन धारन के लिए, अपने हाथ में बहुत ही सुन्दर बने हुए धन के थैले को थाम लिया, और भोले बाबा के बार बार आवाज लगाने के बाद श्रिंगार कक्ष से बाहर आई, जब पार्वती जी और शिवजी जी ने एक दूसरे को सेट सिधानी के वेश में दिखा, तो वे चकित होकर एक दू दूसरे को देखकर निहाल हो रहे थे, कभी एक दूसरे का ऐसा स्वरूप नहीं देखा था, जब भगवान गौरी शंकर सेट सिधानी का रूप धारन करके, केलाश से अपने भक्त के यहां दावत खाने चले, तो गणेश जी और कार्ती के भगवान, नंदी जी, रिशी देवता, देवंग नाए, उन्हें देखकर ठगे से रह गए, उनकी भी तो इच्छा थी, प्रंतु क्या करती, बुलावा तो सिर्फ सेट जी और सिथानी जी रूपी, भगवान शिव जी, माता पार्वती को ही था, सेट बने शिव जी, अपने हाथ में लीव हुई छड़ बड़े ही मजे से घुमाते हुई, प्रिथ्वी पर तहलते हुई चल पड़े, और उनके पीछे-पीछे, माता पार्वती, उनके पाओं की पायर, जो की छन-छन मधुर ध्वनी करती हुई, मंदिर में प्रवेश करती हैं, अपना भोला भक्त, जो की गोपार, आज बहुत अथी सुभा उठकर सेट जी के स्वागत में भांती भांती के पगवान बनाने में चुटा हुआ था, अपने भोले बाबा का भोग वह चलते फिरते तो बना लेता था, किन्तु आज उसे कई महीनों से भगवान को भोग लगाने के लिए सीधा राशन भेजने वाले सेट परसाच जो देना था, इसलिए आज उसने अपनी सारी पाख कला जोंक डाले, उसने सेट जी द्वारा भेजे हुए चावल धोकर खीर बनाई, सेट जी द्वारा भेजे हुए पिस्ते बदाम के सर चिरोंजी किश्मिश डाले, और साथ ही बड़े प्रेम से आटे को गोंद कर लोईया बना कर उससे पूरिया बनाई, रसोई बना कर भोला भक्त पुनह सनान करने चला गया, ताकि स्वच वस्त्र पहन कर भोले बाबा को भोग लगा सकी, और सेट जी उसका प्रसाद पा सकी, जब भोला भक्त गोपाल सनान करके लोटा, तो देखा सेट जी प्रसाद ग्रहन करने के लिए स्वयम तो आय ही है और संग मैं अपनी सेथानी जी को भी लाये हैं दोनों का आदर सत्कार किया उन्हें आसन देकर बैठाया और बोला मैं अभी भगवान को भोग लगा कर आता हूं फिर आपको प्रसाद प्रोसुंगा भावना के भूके भोले बाबा से भूक सहन नहीं हो पा रही थी इसलिए वे बोले कि पुजारी जी भगवान को जल्दी से भोग लगा कर आईे मुझे भूक सहन नहीं हो रही भोला भगत को पाल भूला सेथ जी भूक तो मुझे भी बड़ी जोर से लगी है किन्तु मैं अपनी भूक के कारण अपने भगव भगवान को भोग लगाना थोड़ी ही भूलता यदि दुनिया के सारे लोग इसी तरह अपनी भूक के लिए भगवान को भूक लगाना भूल जाए तो भगवान तो भूके ही रह जाएंगी सेड़ जी बने हमारे भूले बाबा महादेर जी बोले पुजारी जी अच्छा ठीक है आप भगवान को भोग लगाए मैं अपने लिए पतल परोस लेता हूं क्योंकि मुझसे भूग सेहन नहीं हो पा रही गुपाल सेर जी बने भोले बाबा को डाड़ते हो बोला सेर जी भगवान के काम मैं ना तो जल्द बाजी चलती है और ना ही कंजूसी मैं जब तक भगवान को भोग नहीं लगा लेता आप रुसोई के पास भी नहीं फटकेंगे आप चुप चाप इधर बैठ जाए और ओम नमशिवाय जबते रहिए मैं अभी आता हूं और आपको भर पेट भोजन कराता हूं सेट बने शिव जी डांट खाकर चुप चाप अपने आसन पर जाकर बैठ गये सेठानी बनी पारवती जी उनकी यह दशा देखकर बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी रोक पाई लेकिन जैसे ही भोला भगत गुपाल पतल में सामगरी लेकर भगवान को भोग लगाने मंदिर में गया भगवान शिव पारवती जी को मौन रहने का वियंचन उठा कर चखना शुरू कर दिया भोले बाबा तो परसाद को चखते ही चौंक गए खीर में चीनी की जगा नमक भरा हुआ था सबजियों में चीनी भरी हुई थी जैसे ही भोले बाबा ने रोटी का एक ग्रास तोड़कर मूह में दिया सीसी करने लगे क्योंकि र सीसी करते हुए उलते पाउं भाग गए और अपने आसन पर जाकर बैठ के मा पारवती अपने स्वामी की यह हालत दे कर खिल खिला कर हंस पड़ी इससे पहले कि भगवान शिव जी पारवती जी के सामने कुछ सफाई दे पाते गोपाल ओम नमस शिवाए ओम नमस शिवाए मंत्र का जाब करते हुए बहां पहुचा उसने भोजन को रसोई मैंसे निकाल कर गंगा जल छिड़कर प्रसाद मिलाकर पवित्र बना डाला और फिर सेर्ची के सामने पतल परोश कर हाथ जोड़ कर बोला सेर्ची अब आप जी भरकर प्रसाद पाईए हे प्रिय भक्तों भ जानी हुई रुसोई चक चुके थे इसलिए उसे खाने की बात सुनकर उनके पसीने छूटते कभी वे गोपाल का मुह देखते तो कभी माता पार्वती को देखने लगते गोपाल को सेर्ची की धील बरदाश्त नहीं हुई और बोला सेर्ची अब आपको क्या हो गया अभी अभी तो इतने उतावले थे आपको भूक लगी थी अब आप भोजन क्यों नहीं करते अगर आप भोजन ग्रहन करेंगे तब ही तो माता जी प्रसाद ग्रहन करेंगी और फिर मैं पाऊंगा गोपाल की ललकार सुनकर बोले बाबा ने चुपचाप खीर का कुलहड उठाया और सारी नमकीन खीर गटा गट पी गए कुलहडखाली होने की देर थी कि वह भोला भक्त गोपाल ने उसे जट से भर दिया अपने प्रिये भक्त के हाथों से परोसे हुए भोग में भगवान को आज दो गुना स्वात लगने लगा जगत चन्ने माता पार्वती भक्त और भगवान दोनों के प्रेम को देख कर मंत्र मुग्ध होती रही जब सारी रसोई समाप्थ हो गई तो भगवान ने एक जोरदार की ड़कार भी भोला को होश आया और बोला सेर्जी वा मैं ही बावला था जो इतनी थोड़ी से रसोई बनाई है और ये मुझे पता होता कि आ आपको प्रसाद ग्रहन करना इतना अच्छा लगता है तो मैं और ज्यादा रसोई बनाता भगवान शिर्व अपने पेट पर हाथ पेटते हुए सिथानी बनी पार्वती जी की और मुस्कुराते हुए बोले पुजारी जी मैं इतना रोज कहां खाता हूँ किन्तु आज प ठीक नहीं क्या माता जी तो भूकी ही रहे गई वे क्या खाएंगी ममता मई पार्वती जी ने उस भोले भक्त को पाल को दुखी देखकर उन्होंने बची हुई खीर की चार बूंदे अपने कंठ में डाल ली भोले बाबा द्वारा भोग लगाने से प्रसाद में अलोक एक तेज और स्वात भरग्या था ऐसी सुगंध और मीठी खीर चक्तर जगत जन्नी दृप्त हो गई और उनके दृप्त होते ही स्रिष्टी का प्रतेइग प्रानी दृप्त हो गया भोला भक्त गोपाल बुला सिर्ष जी आपने और माता जी ने प्रसाद तो ग्रहन कर लिया इससे मुझे बहुत ही संदोश हुआ समझ लिजे कि आप दोनों द्वारा प्रसाद ग्रहन करने से मेरा भी पेट भर गया मेरी तो वैसे भी महीने में चार-चार एकदशी हो जाती है किन्तु मैं भी एक दाना ले ही लेता हूँ जिससे की भगवान के प्रसाद का अनादर ना हो यह कहकर जैसे ही गोपाल ने खीर के पात्र में लगा चावल का एक दाना उठा कर अपने कंठ में डाला उसकी जनम जनमांतर की भूख प्यास मिट गई और समस्त वासनाओं और इच्छों की त्रिप्ति हो गई उसके ज्ञान के नेत्र खुल गई और उसने देखा उसके सामने त्रिलो की नाद भगवान शंकर और जगजन्नी पार्वती जी आशिरवाद मुद्रा में मुस्कुराते हुए खड़े हैं गोपाल दोड़कर उनके चर्णों में गिर पड़ा और भक्ती पूरवक अपनी अश्रुधारा बहाता गया तो एक बार प्रेम से बोलिए जै भोले नाद ओम नमस्शिवाए हे प्रभू, हे शिवशंकर जिस प्रकार आपने उस भोले भक्त को दिया उसे दर्शन दिये, उसे कृतार्थ किया वैसे ही अपने सभी भक्तों को करना कहानी सुनने वाले, सुनाने वाले और हुंकारा भरने वाले सभी का कल्यान करना कथा अधूरी हो तो पूरी करना, पूरी हो तो मान करना हर हर गंगे, ओम नमस्षिवाय, जै मा पार्वति